चांदी थाना छेत्र के जल पूरा गाउं में देर रात, हत्यारबंद बदमासों न घर में सोरे अधिवक्ता के पुत्र को गोलियों से भून डाला, जिससे वो गंबी रूप से घायर हो गया, उसके बाद उसारन फानन में इलाज के लिए आरा सहर के बावुपजार इस्तित दिजे स्पताल में लाया गया, जहां उसको इलाज कराया जा रहा है, जनकारी का अनुसार जखमी वक्त सिविल कोट के अधिवक्ताया राजेस्वल सिंग रूफ अटल बिहारी सिंग का पुत्र ओम परकासिंग जखमी वक्त को चार गोलिया मारे गई हैं, इसमें एक गोली बायं साइट पीट में एक गोली बायं पैर में और एक गोली दायं हात मलगे। जखमी वक्त परकासिंग न बताया कि उनका तीन ट्रेक्टर और एक स्कॉर्पियो चलाता है, इसकी पूरी देखरे गाओं का यए एक इवक्त करता था, छौमापपूर पैसे की हेरा फेरी के विबात को लेकर जखमी नों से हटा दिया था जिसको लेकर उक्तिवक द्वारा जखमी वक को जान से मारने की धमकी दी गई थी कर दो लोग ने काहां सोय हुए थे यह अपने रूम में कहां पे घर है जल पुरा तापा अच्छा दो जड़ात को सोय हुए थे का पहलेश कुछ विबात था कौन लोग था वो एक बुलू नमका आए डबुली अपके घर पर आके चोहर के मारा है गोडी आपके अभी क्या इस्तिति यह इंका अभी निकल चुका है क्या गोली लगा था चार गोली दो गली पेट में एक पाह में एक पूपाय में यह दोनों गाहुं कलरका है चिक है कि अबना प्ना नमपट जब खाया ची कौका अवकरा है नहीं को नहीं कैण फिस्ट है ऑल का उलके तुम पाह में लगगा है घर ग्रत डपकर